मैं Anju Bala Mindhypnotist channel Cyprus से। हमारे विचार ही हमारी सबसे बड़ी ताकत है। हमारे विचार ही हमें ज़िंदगी में वो सब कुछ दे सकते हैं जो हमें चाहिए। अगर हमारे विचार पॉजिटिव हैं तो हमें वो सब कुछ मिल सकता है जो हम चाहते हैं। और अगर हमारे विचार नेगेटिव हैं तो हमें कोई कभी ज़िंदगी में वो नहीं मिल सकता जो हम चाहते हैं। क्योंकि हमारे विचारों में वो ताकत है, वो शक्ति है, दुनिया का कोई भी काम बहुत आसानी से हम कर, हम लोग कर पाते हैं। अपनी ज़िंदगी में किसी भी चीज़ को अपनी ओर आकर्षित कर सकते हैं। हमारे पास चाहे कुछ फैसिलिटी नहीं है, कुछ भी नहीं है, लेकिन अगर हमारे विचार हमें बोल रहे हैं कि ये काम हम करेंगे, हमें ये चीज़ चाहिए, तो डेफिनेटली हमें वो चीज़ मिलेगी, क्योंकि हमारे विचार उसे हमारी ओर खींचेंगे और वो चीज़ हमेशा हमेशा के लिए हमें मिल जाएगी। हमारे विचारों में इतनी पॉजिटिविटी होनी चाहिए कि हम जो चाहें हमें आसानी से हासिल हो जाए। अगर हम एक पल के लिए सोचते हैं कि मुझे ये चीज़ चाहिए और दूसरे ही पल हम सोचते हैं कि हम कैसे लेंगे, हमारे पास तो इतना पैसा नहीं है, कैसे करेंगे, तो वो चीज़ हमें कभी नहीं मिलेगी। हमें अपने विचारों को मजबूत बनाना होगा, पॉजिटिव बनाना होगा। अगर हम अपने विचारों को पॉजिटिव बनाते हैं तो हमारे विचार हमें हर चीज़ देंगे। दुनिया की कोई भी ऐसी चीज़ नहीं जो हम नहीं पा सकते। हम अपनी ज़िंदगी में सब कुछ हासिल कर सकते हैं सिर्फ एक अपने विचारों की ताकत से। अगर हमारे विचार पॉजिटिव हैं तो हमारे साथ सब कुछ पॉजिटिव ही होगा। अगर हमारे विचार नेगेटिव हैं तो हमारे साथ सब कुछ नेगेटिव ही होगा। ऐसा कुछ भी नहीं कि कोई हमारी किस्मत लिख रहा है, कोई हमारी किस्मत नहीं लिख रहा। हमारी किस्मत हम खुद लिख रहे हैं अपने विचारों के ज़रिए। जैसे विचार होंगे वैसा ही हमारा आने वाला कल होगा, वैसा ही हमारा भविष्य होगा। अगर हमारे विचार अच्छे हैं, पॉजिटिव हैं, तो हमारा आने वाला भविष्य बहुत ही सुनहरा होगा, क्योंकि हमारे विचार हमें उस दिशा की ओर लेके जा रहे हैं जो हमारे लिए बहुत अच्छा है। विचारों में वो शक्ति है, वो ताकत है कि हर चीज़ को हम बहुत आसानी से हासिल कर सकते हैं। और विचारों पे हमें हमेशा ध्यान देना चाहिए कि हम लोग कैसा सोचते हैं, अपने लिए अच्छा सोच रहे हैं कि बुरा सोच रहे हैं। हमारे विचार ही हमें हर दिशा की ओर अग्रसित करते हैं, चाहे वो अच्छा है चाहे वो बुरा है। हमारे विचार हमें उस तरफ लेके जा रहे हैं। विचार अच्छे होंगे तो हम हमेशा अच्छी ओर जाएँगे। अगर हमारे विचार अच्छे नहीं हैं, हमारे विचार कमज़ोर हैं, तो हमारा आने वाला कल भी कमज़ोर ही होगा। इसलिए हमें अपने विचारों पे ध्यान देना चाहिए। हम जो भी सोचते हैं हमें देखना चाहिए कि हम क्या सोच रहे हैं। ये तो हमारे हाथ में है ना। बेशक हम सारा दिन बहुत सोचते हैं, पता नहीं कौन कितने विचार हमारे दिमाग में चलते रहते हैं। दिन भर तो क्या, जब हम रात को सो भी जाते हैं तब भी हमारा दिमाग चलता रहता है। हमारे दिमाग में कुछ न कुछ विचार आते ही रहते हैं।
उन पे हमारा कंट्रोल नहीं है, वो हम उसको कंट्रोल नहीं कर सकते, अपने विचारों को कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन ये कंट्रोल कर सकते हैं कि हमारे विचार पॉजिटिव हैं या नेगेटिव हैं। अगर हमारे विचार जो नेगेटिव हैं तो वो हमें इतनी हिम्मत है कि हम उन विचारों को पॉजिटिव बना सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं, अच्छा बना सकते हैं। विचार ही हैं जो हमारी किस्मत लिखेंगे, बाकी ऐसा कुछ भी नहीं कि कोई हमारी बैठ के किस्मत लिख रहा है भाई हाँ आगे हमारे साथ क्या होगा, कुछ नहीं ऐसा। जो होगा हमारे सोचने की शक्ति से होगा। जो हम अपने लिए सोचेंगे, जो विचार हम अपने लिए करेंगे, वही हमारे साथ आगे होगा। अगर हमने अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाना है तो हमें ऊंचा सोचना होगा, ऊंचे विचार अपने मन में लाने होंगे, तभी हम ज़िंदगी में कुछ बेहतर कर पाएंगे। अपने विचारों से अपने भविष्य को हम सुनहरा बना सकते हैं। अपने ही विचारों से हम अपनी हर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं कि जो हम लोग नहीं कर पाते, सब कुछ कर सकते हैं। हमारे विचार बस पॉजिटिव होने चाहिए। हमारे विचारों में अगर पॉजिटिविटी है तो दुनिया का कोई भी काम, कोई भी चीज़ ऐसी नहीं जो हम हासिल नहीं कर सकते, सब कुछ हासिल कर सकते हैं। जो लोग, कई लोग हमने देखे हैं इतना कुछ सहते हैं, सारा कुछ न कुछ उनकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स चलती रहती हैं, लेकिन वो लोग हमेशा खुश रहते हैं। क्यों खुश रहते हैं? क्योंकि उनके विचार बहुत ऊंचे हैं। उन्हें पता है कि हम अपने विचारों की मदद से किसी न किसी हालत में जैसे भी हैं निकल जाएंगे। विचारों की यही ताकत है कि हमें किसी भी सिचुएशन से निकालने में वो हमारी मदद करते हैं। इसलिए हमें हमेशा अच्छा सोचना चाहिए, अच्छे विचार अपने मन में लाने चाहिए। यही हमारी ज़िंदगी को अच्छा बनाएंगे, बेहतर बनाएंगे, खुशहाल बनाएंगे। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो, मेरी बातें अच्छी लगी हों, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।